Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. आप सभी स्टूडेंट जानते हैं एनसीएल टेक्नीशियन का एग्ज़ाम 27 दिसंबर है। तो हम आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि एनसीएल टेक्नीशियन एग्ज़ाम होने से पहले मैं टोटल 500 क्वेश्चन 501 एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे। तो टोटल 15 क्लास में डिस्कस करेंगे। तो हम ऑलरेडी 4 क्लास कवर कर चुके हैं, ठीक है, और बाकी 11 क्लास हैं, 11 क्लास भी मैं करा दूंगा। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले सभी स्टूडेंट से मेरा यही रिक्वेस्ट है कि जो जो आज का वीडियो देख रहा है प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि पीडीएफ तो आप लोगों को ऐसे भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ दिया है। और वीडियो में मैं जो भी पॉइंट्स आप लोगों को बताऊंगा वो आप लोगों का एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना, वीडियो में आप लोगों को बहुत कुछ जानकारी मिलेगा, ठीक है। तो वीडियो आप लोग ध्यान से पूरा वीडियो को देखिए। आप लोग जानते हैं एनसीएल टेक्नीशियन एग्ज़ाम में ic engine और बेसिक इलेक्ट्रिसिटी से क्वेश्चन भी आएगा, इसीलिए मैं पूछा था अगर किसी को ic engine और बेसिक इलेक्ट्रिसिटी से क्वेश्चन चाहिए तो मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना। तो बहुत सारा स्टूडेंट मेरे को कमेंट बॉक्स में बता, बताया था, व्हाट्सएप में भी बताया था। इसीलिए मैं सबका कमेंट देखने का बाद ये डिसाइड किया कि बेसिक इलेक्ट्रिसिटी और ic engine से क्वेश्चन मैं आप लोगों को डिस्कस कर दूंगा, लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं है। अगर हम लोग देखेंगे 16 डेज बाकी है, तो अगर 16 डेज में ic engine का क्वेश्चन डिस्कस करने जाएंगे, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी का क्वेश्चन डिस्कस करने जाएंगे, तो मेरे पास उतना टाइम नहीं है। तो इसीलिए जैसे एमसीक्यू चल रहा था Trade theory के ऊपर वैसे ही चलेगा। और जो ic engine का नोट्स है और बेसिक इलेक्ट्रिसिटी का नोट्स है, मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स है, वो मैं आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये जो पीडीएफ है इसमें टोटल कितना क्वेश्चन आप देख सकते हैं। हम भी जा भूल गया कितना क्वेश्चन हम दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं 95, 105। तो आप देख सकते हैं टोटल 176 क्वेश्चन है, तो 176 क्वेश्चन है जो most important question for NCL exam. क्योंकि ये जो क्वेश्चन है टोटली आप देख सकते हैं ऊपर में जो लिखा है कि इंटरनल कॉम्बशन इंजन, तो ic engine का फुल फॉर्म आईसी मतलब इंटरनल कॉम्बशन, ठीक है। तो ये ic engine चैप्टर का क्वेश्चन है, तो ये डिप्लोमा बुक से मैं उठाया है। तो ये जो जो क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन डिप्लोमा बुक से मैं कॉपी किया हूँ, ठीक है। तो ये जो नोट्स है आप लोगों को मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो सॉल्व तो ऐसे मैं करा नहीं सकते क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं है, इसीलिए आप लोगों को मैं 176 क्वेश्चंस आप लोगों को प्रोवाइड करा रहा हूँ। ओके, तो ये आप लोगों का ऊपर डिपेंड करेगा आप लोग पढ़ेंगे या नहीं। हम गारंटी के साथ बता सकते हैं ये जो जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप लोगों को एनसीएल एग्जाम क्रैक करना है तो आप लोगों को ic engine से क्वेश्चन पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि एनसीएल में बहुत सारा स्टूडेंट फॉर्म फिलअप किए हैं तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा जाएगा, इसीलिए आप लोग को ic engine का क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा। तो 176 क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। अगर आप लोग 176 क्वेश्चन को याद कर सकते हैं तो इसका बाद मैं और भी क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा, 300 क्वेश्चन एटलीस्ट हो जाएगा, तो वो भी ic engine से क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो अगर आप लोग 176 क्वेश्चन कर पाएंगे उसका बाद ही मैं प्रोवाइड करूंगा। तो क्या करेंगे, इसका बाद 176 का क्वेश्चन जो मैं प्रोवाइड किया हूँ तो इस, इससे मैं 20 नंबर का एक एग्ज़ाम लूँगा। तो एग्ज़ाम लेने से पता चल जाएगा कि आप लोग 176 में से कौन कितना क्वेश्चन पढ़ा है। जो टेस्ट मैं लूँगा टोटल 20 मार्क्स का टेस्ट होगा। अगर कोई भी स्टूडेंट 20 में से 20 ला सकता है, मतलब ये मेरे को पता चल जाएगा कि वो स्टूडेंट मेरा दिया हुआ नोट्स को अच्छा से पढ़ाई किया है, ठीक है। तो इसीलिए मैं उसका ऊपर डिपेंड करके नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो भी मैं प्रोवाइड करूँगा। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, 176 ही क्वेश्चन है, आप लोग अच्छा से पढ़ लेना क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये जो जो क्वेश्चन है। तो इसका बाद रहता है कि बेसिक इलेक्ट्रिसिटी। तो बेसिक इलेक्ट्रिसिटी से बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन आएगा, तो इसका बाद भी एक मैं वीडियो लाऊंगा, उसमें मैं बेसिक इलेक्ट्रिसिटी का भी क्वेश्चन मैं बता दूंगा, ठीक है। तो उसका भी pdf मैं प्रोवाइड करा दूंगा, कोई टेंशन नहीं है, इसका अंदर ही क्वेश्चन आएगा, एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। जैसे आप लोग Trade theory मेरा क्लास फॉलो कर रहे हो वैसे क्लास फॉलो कीजिए। अगर कोई भी स्टूडेंट मेरा क्लास फॉलो नहीं करते तो वो स्टूडेंट से मेरा रिक्वेस्ट है, मेरा लिया हुआ एक क्लास आप लोग देखिए, ज़रूर आप लोगों को अच्छा लगेगा। और अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो जैसे हम एमसीक्यू करा रहे हो वैसे आप लोग करिए, और जो क्वेश्चन मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ एमसीक्यू बेसिक इलेक्ट्रिसिटी से और ic engine से, तो इधर से क्वेश्चन आएगा। तो ऐसे तो मैं pdf दे दिया, और एक सोर्स मैं बता सकता हूँ ic engine questions पाने का, ठीक है। तो वो एक वेबसाइट है, बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट वेबसाइट है टेक्निकल एग्जाम देने के लिए, ठीक है। अगर आप लोग को कोई भी क्वेश्चन में डाउट होते हैं तो अगर गूगल में सर्च करेंगे तो उधर से वो क्वेश्चन मिल जाता है, वो इतना ही इंपॉर्टेंट वेबसाइट है। तो अभी हम दिखा देंगे कौन सा वेबसाइट का मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, तो वेबसाइट में लेके जाते हैं।
तो तब से हम जिस वेबसाइट के बारे में बता रहे थे तो इसका नाम है एग्ज़ाम विदा। ओके, तो ये वेबसाइट के लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप लोग भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स से इस वेबसाइट में आ सकते हैं। आप देख सकते हैं इधर टोटल कितना क्वेश्चन है, one two three four five question है, मतलब टोटल फर्स्ट पेज में पाँच क्वेश्चन है। टोटल चौदह पेज है, मतलब चौदह पेज में टोटल पाँच करके अगर मल्टीपल करेंगे मतलब सत्तर क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये जो pdf है इसमें सत्तर क्वेश्चन है। इसका बाद आप नीचे देख सकते हैं टोटल तीन सेक्शन है। तो फर्स्ट सेक्शन में सत्तर क्वेश्चन है, सेकंड सेक्शन में भी वैसे ही सत्तर, थर्ड सेक्शन में भी सत्तर, फोर्थ सेक्शन में भी सत्तर क्वेश्चन है। अगर आप लोग टोटल चार सेक्शन को पढ़ेंगे तो टोटल दो सौ अस्सी का क्वेश्चन एटलीस्ट आप लोगों को बन जाएगा। तो उधर इधर दो सौ अस्सी और मैं टोटल प्रोवाइड किया एक सौ अस्सी, तो टोटल क्या हो जाएगा फोर सिक्स जीरो, चार सौ साठ क्वेश्चन हो जाएगा। मैं गारंटी के साथ आप लोगों को बता सकता हूँ, अगर आप लोग एग्जाम देने के लिए चार सौ साठ क्वेश्चन के पढ़ के जाएंगे, अच्छा से पढ़ के जाएंगे, तो इधर से ही क्वेश्चन आएगा, एक भी क्वेश्चन इधर से बाहर नहीं आएगा। मैं जो भी बोलता हूँ वैसे ही उसका अकॉर्डिंग सब कुछ होता है, कोई भी मैं गलत न्यूज़ आप लोगों को नहीं देता हूँ, क्योंकि ये जो वेबसाइट है ना, most important website for government exam. मैं आप लोग को एक इम्पोर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ, जो जो स्टूडेंट मेरा आज का वीडियो पूरा देख रहे हैं तो सभी स्टूडेंट के लिए भी कुछ बोलना पड़ेगा ना, तो मैं ये बता सकता हूँ कि एग्ज़ाम के लिए ये मोस्ट इम्पोर्टेंट वेबसाइट है। तो आप लोग प्लीज़ ये जो चार सेक्शन में क्वेश्चन है टोटल आप लोग चार सेक्शन का क्वेश्चन कर लेना, और मेरा जो दिया हुआ pdf है वो भी pdf में वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग जाके डाउनलोड करके देख सकते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन इधर से आएगा। अगर आप लोग और भी चाहते हैं कि और भी क्वेश्चन चाहिए ic engine से, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। तो हिंदी में भी क्वेश्चन है, तो जो जो हिंदी में भी क्वेश्चन है, जो जो स्टूडेंट हिंदी वाला स्टूडेंट है, अगर वो भी चाहते हैं कि हिंदी में क्वेश्चन प्रोवाइड करे तो मैं हिंदी में भी क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूंगा। तीन तीन चार सौ क्वेश्चन तो मेरा पास ऑलरेडी है, ठीक है, तो मेरे को कमेंट बॉक्स में आप लोग बताना। एनसीएल टेक्नीशियन में फिटर का जो सिलेबस है सब कुछ सेम सेम है, लेकिन सिर्फ ic engine और जो बेसिक इलेक्ट्रिसिटी है वो एक्स्ट्रा पार्ट है। ये दोनों टॉपिक छोड़ के बाकी टॉपिक से क्वेश्चन मैं डेली क्लास में डिस्कस करता हूँ, अभी भी डिस्कस मैं कर रहा हूँ। जो जो स्टूडेंट मेरा वीडियो नहीं देखा, वीडियो आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है वीडियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आप लोगों के लिए। तो आज का वीडियो इतना तक ही है। अगर वीडियो पसंद आए और वीडियो का बात अगर मैं जो भी मैं आप लोग को बताया हूँ अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना। कोई भी जॉब अपडेट्स पाने के लिए या स्टडी मटेरियल्स पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि आप लोगों को मैं कोई भी फेक न्यूज़ प्रोवाइड नहीं करता हूँ। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye.